Good afternoon guys, good afternoon everyone, very very good afternoon to all of you and welcome back to Adda247। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे सेशन में। वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। हाँ जी, क्लास में आ जाइए फटाफट से। Sachin, Debajeet, Gulshan, Veer, Mukesh, Arshad, Lakshmi Panchal, very good afternoon. आज का टॉपिक हमारा रहने वाला है सिटीज एंड पर्सन्स, दोनों के बारे में जानेंगे। हमारे जो महापुरुष रहे हैं, ठीक है, आ, कुछ ऐसी पर्सनालिटीज रही हैं जिन्हें कि हम निक नेम से जानते हैं, जिनके उपनाम के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। ऐसे कुछ सिटीज हैं जिन्हें कि हम निक नेम से जानते हैं, तो इनके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा पर्सनालिटीज के बारे में जानेंगे। ओके, रेडी सभी लोग? सेशन को एक बार इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा ताकि सब लोग हमारे साथ में कनेक्ट हो सके, और फिर करते हैं शुरुआत। ओके <coughs> कर दिया है, thank you so much Debaji, कितने समझदार हो गए तुम लोग। ऐसे ही कर दिया करो, आते ये काम खुद से कर दिया करो, ठीक है। शुरू करते हैं भाई। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपके स्क्रीन पे आ चुका है, देखिए। <coughs> हम्म, सो, uh, सबसे पहले पूछा जा रहा है who is known as Mysore express. आज आंसर नहीं मिलेंगे आपको साथ में, उसका रीजन ये है कि आप लोग भी ट्राई करना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। आप मुझे बताइएगा मैसूर एक्सप्रेस के नाम से किन्हें जाना जाता है? आंसर कोई बताना चाहेगा? जगवाल श्रीनाथ, ठीक है, जगवाल श्रीनाथ जो कि काफी फेमस जो है बॉलर थे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है नेक्स्ट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हें किस उपनाम से जाना जाता था? जो कि हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट ये रह चुके हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात करते हैं। इन्हें देश रत्न के नाम से जाना जाता था, ठीक है। एक सेकेंड, हम्म, बिल्कुल सही है, संजय कुमार करेक्ट है, देश रत्न अजात शत्रु, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आते हैं बंगबंधु के नाम से। आप मुझे, हाँ, काफी सारे नाम ऐसे मिलेंगे आपको जो आपको लगेगा कि मैडम ये तो हमने कभी नहीं सुने हैं, आ, क्योंकि आपने नहीं सुना उसके बारे में, नहीं पढ़ा है उसके बारे में, लेकिन एग्जामिनर वो सवाल पूछता है आपसे। जैसे कि बंगबंधु के नाम से जो है ये कौन फेमस थे, बंगबंधु के नाम से किन्हें जाना जाता है, ये है नेक्स्ट आपको बताना है। क्या हो जाएगा इसका आंसर? किसी ने नहीं बताया। शेख मुजीबुर रहमान, क्या है? शेख मुजीबुर रहमान, ठीक है।
शेख मुजीबुर रहमान, ये बांग्लादेश के फर्स्ट प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर चुके हैं। वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट, सौरव गांगुली, ये तो सभी को पता होगा, जिसको इसका आंसर नहीं पता है समझो फिर तो कुछ नहीं हो सकता। आप मुझे बताइए सौरव गांगुली को किस नाम से जाना जाता है? आंसर फटाफट से, क्या होगा करेक्ट आंसर? हम्म, बंगाल टाइगर के नाम से, हाँ दादा भी कहते हैं, बंगाल टाइगर के नाम से जाना जाता है, कोलकाता का राजा भी कहा जा, कह दिया जाता है, फ्लाइंग सिख के नाम से आप सभी जानते हैं। फ्लाइंग सिख के नाम से हम किसे जानते हैं? हाँ जी, किसको? मिल्खा सिंह को जाना जाता है, ठीक है। फ्लाइंग सिख के नाम से कौन हो जाएंगे? मिल्खा सिंह है, ठीक है, मिल्खा सिंह को जाना जाता है। इसके बाद बात करते हैं सचिन तेंदुलकर को किस उपनाम से जाना जाता है? सचिन तेंदुलकर को क्या कहा जाता है? मास्टर ब्लास्टर। इन्हें क्या कहा जाता है? मास्टर ब्लास्टर के नाम से जानते हैं सचिन तेंदुलकर को, ठीक है। लिटिल मास्टर भी कह दिया जाता है और गॉड ऑफ क्रिकेट तो आप सभी जानते ही हैं, इन्हें गॉड ऑफ क्रिकेट भी कहा जाता है। Is it okay? Very very important है और ये सबको पता भी है ऑलरेडी। हाँ जी, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? फ्रंटियर गांधी के नाम से किन्हें जाना जाता है? आंसर यहाँ पे कौन हो जाएंगे? खान, खान अब्दुल गफ्फार खान थी, ठीक है। खान अब्दुल गफ्फार खान जो पहले विदेशी भी बने थे जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, पहले विदेशी भी यही बने थे, ठीक है। आयरन लेडी के नाम से किन्हें जाना जाता है? भाई इसका तो आंसर मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि सब लोग देंगे। आयरन लेडी के नाम से किसे जाना जाता है? Very good, Indira Gandhi, correct. किसे जाना जाता है? इंदिरा गांधी जो है इन्हें जाना जाता है, ठीक है। महामना की उपाधि किन्हें दी गई थी? आपको बताना है महामना की उपाधि जो है ये किन्हें दी गई थी? किन्हें मिलती है? मदन मोहन मालवीय जी को। मदन मोहन मालवीय, इनको महामना की उपाधि से सम्मानित किया गया था, ठीक है। आगे चलते, जननायक के नाम से किन्हें जाना जाता है? क्या हो जाएगा आंसर? कर्पूरी ठाकुर। किन्हें जाना जाता है? कर्पूरी ठाकुर को जाना जाता है। अब पीटी उषा, इनके बारे में आप सभी जानते हैं। पीटी उषा जो है इन्हें जाना जाता है उड़न परी के नाम से। पीटी उषा जो है ये किस नाम से जानी जाती है? उड़न परी के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ में इन्हें पयोली एक्सप्रेस भी कहते हैं।
इन्हें पयोली एक्सप्रेस भी कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, लेकिन ढिंग एक्सप्रेस के नाम से किन्हें जानते हैं? अगर पूछ लिया जाए ढिंग एक्सप्रेस के नाम से किन्हें जाना, देखो आज का सेशन मजेदार है कहो तो एकदम मजा आने वाला है अगर आप लोग इंटरेस्ट लेके पढ़ोगे तो। मुझे भी पता चलेगा कितने बच्चों को कितनी चीजें पता है। ये बताओ, हिमा दास, संजय कुमार करेक्ट है, संजय कुमार को सब पता होता है बिल्कुल। ये हमारी क्लास, अगर ये ऑफलाइन क्लास होती तो हम संजय कुमार को क्लास का मॉनिटर डिक्लेयर कर देते, सारे सवालों के जवाब एकदम सही देता है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखो, बंगाल केसरी के नाम से किन्हें जाना जाता है? बंगाल केसरी की बात करते हैं तो यहाँ पे कौन हो जाएंगे? आशुतोष मुखर्जी है। ये पंजाब केसरी नहीं है, ठीक है। अगर आपसे पंजाब केसरी पूछ लिया जाए, पंजाब केसरी जो है ये न्यूज़पेपर था, पंजाब केसरी क्या था? न्यूज़पेपर था। ये किसने चलाया था? लाला लाजपत राय का न्यूज़पेपर था। ये किसका न्यूज़पेपर था? लाला लाजपत राय। केसरी न्यूज़पेपर लोकमान्य तिलक का था, ठीक है। अच्छा, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है ये बताओ। हाँ जी, विनय, लवली, देबाजीत आंसर करो। आपको बताना है भारत का बिस्मार्क जो है ये किसे कहा जाता है। आ, एक आंसर आया था शायद, no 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 no, किसी का आंसर आया नहीं अभी तक, कोई तो बता दो। वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, क्या हो जाएगा? वल्लभ भाई पटेल जो है इन्हें कहा जाता है, ठीक है। <clears throat> Is it okay? Kashmir का अकबर जैनुल अब्दनी को कहा जाता है। जैनुल अब्दनी, ये शायद काफी कम लोगों को पता होगा, इन्हें कश्मीर का अकबर कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, दीन बंधु किसका नाम है? अगर मैं आपसे पूछूं दीन बंधु के नाम से किन्हें जाना जाता है? सी एफ एंड्रियस, ठीक है। अच्छा, भारत के शेक्सपियर के नाम से अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत के शेक्सपियर के नाम से किन्हें जाना जाता है, तो कालिदास, जिनकी काफी सारी फेमस रचनाएं हैं, जैसे कि मेघदूत हो गई, अभिज्ञान शाकुंतलम, किसकी रचनाएं हैं? ये कालिदास की रचनाएं हैं, इन्हें कहा जाता है भारत का शेक्सपियर, ठीक है। अच्छा, by what nickname is major general Rajendra Singh known as? जो मेजर जनरल राजेंद्र सिंह थे इन्हें किस नाम से जाना जाता था? इन्हें भारत की चिड़िया कह सकते हो, स्पैरो ऑफ इंडिया।
इन्हें कहा जाता था स्पैरो ऑफ इंडिया। ठीक है, भारत की स्पैरो के नाम से इन्हें जाना जाता था। नेक्स्ट, रविंद्रनाथ टैगोर को किस उपाधि से सम्मानित किया गया? इन्हें दी जाती है गुरुदेव की उपाधि। किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर जो कि पहले ऐसे भारतीय बने थे जिन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था 1913 में इनकी रचना गीतांजलि के लिए। ठीक है, इनको गुरुदेव की उपाधि मिली हुई थी, गांधी जी ने इन्हें ये उपाधि दी थी और गांधी जी को महात्मा की उपाधि ये रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। ठीक है, अच्छा आप मुझे साथ ही साथ में बताओ, गांधी जी को बापू या राष्ट्रपिता, इन्हें राष्ट्रपिता की उपाधि ये किसने दी थी, ये बताओ सबको। महात्मा तो मैंने बता दिया, रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी थी। आप मुझे बताइए इन्हें राष्ट्रपिता किसने कहा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, आपको बताना है मैसूर का टाइगर, मैसूर का टाइगर ये किसे कहा जाता है? टीपू सुल्तान को कहा जाता है। ठीक है, किसे? टीपू सुल्तान को कहा जाता है मैसूर का टाइगर। ठीक है, अमीर खुसरो का सब जानते हैं, सुभाष चंद्र बोस, वेरी गुड। यहाँ पे क्या आ जाएगा? सुभाष चंद्र बोस, जिन्होंने राष्ट्रपिता की उपाधि दी। ठीक है, अमीर खुसरो को किसकी उपाधि दी गई थी? तोताए हिंद, वारसी क्लासेस करेक्ट है, इन्हें तोताए हिंद की उपाधि मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट, शेर ए कश्मीर, आगे है शेर ए कश्मीर किसे कहा गया है? शेर ए कश्मीर किसे कहा गया है? शेख अब्दुल्ला को। किसे कहा गया? शेख अब्दुल्ला को कहा गया है। अच्छा, बाबूजी किसे कहा गया है? ये बापूजी नहीं है, कहीं गांधी जी करके चले आओ गलत हो जाएगा। बापू नहीं है, बापू नहीं है, ये बाबूजी है। किसे कहा गया है? बिहार वालों तुम तो बताओ। हाँ, जगजीवन राम। किसे कहा गया है? जगजीवन राम को कहा गया है। ठीक है, अच्छा, बिहार विभूति के नाम से किसे जाना जाता है? ये जाना जाता है अनुग्रह नारायण सिंह को। अनुग्रह नारायण सिंह को कहा जाता है बिहार विभूति। आगे चलते grand old man of India, ये सबको पता है। ठीक है, grand old man of India जो है ये किसे कहा जाता है?
हाँ जी बताओ फटाफट से, ये तो बता दो कम से कम। हाँ, किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी, ठीक है, दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। भारत का मैकियावेली किसे कहते हैं? अगर आपसे पूछ लिया जाए मैकियावेली ऑफ इंडिया जो है ये किसे कहा जाता है, ये वो फेमस टाइटल है जो हमारी क्लास में दिया जाता है। होशियार बच्चे को मैं कौन सा टाइटल देती हूँ, वही इसका आंसर है। काफी टाइम से नहीं दिया है मैंने, है ना, काफी टाइम से नहीं दिया है। चलिए क्या होगा आंसर? चाणक्य। क्या होगा? चाणक्य। शाहिद ए आजम क्या है? शाहिद ए आजम की जो उपाधि है ये किसे दी गई थी? हाँ जी, शहीद ए आजम की उपाधि किसे दी जाती है? शहीद ए आजम, आजम किसको मिलेगा? जिनके नाम पर हम शहीद दिवस मनाते हैं, जिनके नाम पर 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। अब तो बता दो। हाँ, इमामी कुमारी करेक्ट है, भगत सिंह। क्या होगा आंसर? भगत सिंह होगा, ठीक है। चलिए, सी राजगोपालचारी, इन्हें किस नाम से जाना जाता है? सी राजगोपालचारी, इन्हें राजा जी की उपाधि मिली थी, इन्हें कहा गया था राजा जी। हिटमैन के नाम से किन्हें जाना जाता है? हिटमैन की बात करेंगे, हिटमैन बताओ कौन थे? <clears throat> अच्छा मैं आपको दो ऑप्शंस देती हूँ, रोहित शर्मा या विराट कोहली। चलिए दो ऑप्शन में से एक ही बताना है, रोहित शर्मा या विराट। खबरदार जो दोनों ऑप्शन में दोनों आंसर किए तुम लोगों ने। हम्म, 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 अरे वाह, अच्छा मैं बहुत सुंदर हूँ, पता है मुझे, कोई नई बात नहीं है इसमें, ये मैं रोज सुनती हूँ, मैं और इग्नोर करती हूँ। आप बस कंटेंट पे फोकस करो, मुझ पे मत करो, दैट्स इट, ठीक है। रोहित शर्मा जिन्होंने आंसर किया बिल्कुल करेक्ट है। तुम लोग के चक्कर में आधी बार तो इंसान को बोर्ड से बाहर ही रहना पड़ता है। अच्छा, रन मशीन, ये बताओ रन मशीन कैसे कहा जाता है? रन मशीन किसे कहा? विराट कोहली को, ठीक है। रन मशीन किसे कहा जाता है? विराट कोहली को कहा जाता है, ठीक है। आगे चलते M S Dhoni, M S Dhoni को काफी नाम से जाना जाता है, इन्हें कहा जा, माही तो सब जानते हो, माही तो सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है, और इन्हें कहा जाता है कैप्टन कूल, और इन्हें क्या कहा जाता है? कैप्टन कूल भी कहा जाता है, और एक इनको थाला भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए वीरेंद्र सहवाग, आगे आ जाओ, वीरेंद्र सहवाग की बात करते हैं। वीरेंद्र सहवाग को किस नाम से जाना जाता है? इन्हें कहा जाता है क्या? नवाब कहा जाता है। कहाँ का?
नवाब कहा जाता है? हाँ, नजफगढ़ का नवाब, ठीक है, इन्हें कहा जाता है नजफगढ़ का नवाब, ठीक है। किसको? वीरेंद्र सहवाग को कहा जाता है। हाँ, मुल्तान का सुल्तान भी कहते हैं, करेक्ट है बिल्कुल, ठीक है। हाँ, वर्सी क्लासेस, मुल्तान का सुल्तान भी कहते हैं इनको, बिल्कुल ठीक है, मुल्तान का सुल्तान। ओके, आगे चलते हैं, गब्बर किस खिलाड़ी का उपनाम है? ये किसको कहते हैं? गब्बर किसको कहते हैं ये बताओ। हाँ, लवली, वेरी गुड। किसको कहा जाता है? लवली। किसका है? शिखर धवन, करेक्ट है। ये कहा जाता है किसे? शिखर धवन को, ठीक है, शिखर धवन को कहा जाता है, गब्बर के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं, चित्तरंजन दास की बात करेंगे। चित्तरंजन दास जो हैं, चित्तरंजन दास जो हैं, इन्हें किस उपनाम से जाना जाता है? इन्हें कहा जाता है देशबंधु, ठीक है, देशबंधु के नाम से जाना जाता है। बाल गंगाधर तिलक ये सभी जानते हैं, इन्हें लोकमान्य तिलक के नाम से जानते हैं। लोकमान्य तिलक, इनके नाम पे तो अवार्ड्स भी दिए जाते हैं जो मोदी जी को भी मिला था पिछले साल, ठीक है। जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण, इन्हें क्या उपाधि दी गई थी? लोकनायक, करेक्ट है, इन्हें बोला गया है लोकनायक, ठीक है। देखो भाई, बाकी बच्चे देखो, सबको जिनको आंसर पता फटाफट आंसर कर रहे, यहाँ पे कंपटीशन का पता चलता है, तुम्हारे साथी भी देखो, ठीक है। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, बस अपनी प्रैक्टिस अच्छी करो और कुछ नहीं है। दो तरह के लोग होते हैं इस दुनिया में, एक वो लोग होते हैं जो अपने से ऊपर वालों को देख के दुखी हो जाते हैं, ऐसा नहीं कि वो जलते हैं, बस वो दुखी ये सोच के हो जाते हैं कि हम कब पहुंचेंगे यहाँ, हमारी कब जॉब लगेगी, हमें कब नौकरी मिलेगी। दूसरों को देख के बस वो ये सोचते और मनी मन में दुखी होते रहते। दूसरी तरह के लोग उसी चीज़ को मोटिवेशन बनाते हैं, अरे तू रुक भाई, हम भी आ रहे हैं, हम भी आ रहे हैं। तो आप दूसरी वाली कैटेगरी में आओ, दुखी नहीं होना है। जो आंसर कर रहे हैं ना फटाफट तुम्हारे भाई बहन, उनसे बस यही सीखना कि अगली बार तुमको भी इतनी प्रिपरेशन के साथ में अपना क्या है परफॉर्मेंस देनी है, ठीक है, परफॉर्मेंस खराब नहीं करनी बस। चलिए, सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा गया है, इन्हें हम नेताजी के नाम से जानते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। Man of destiny, man of destiny Napoleon Bonaparte को कहा गया। मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहा गया? नेपोलियन बोनापार्ट को कहा गया, ठीक है, करेक्ट है। <coughs> चलिए उसके बाद बात करते हैं विनोबा भावे।
इनके नाम के आगे लगता है आचार्य विनोबा भावे। कितनी बार मैंने आप लोगों को बताया ना, आचार्य विनोबा भावे, जिन्हें कि आ, कौन सा सम्मान जो है वो दिया गया था, ठीक है, आ, क्या नाम है, फिलीपींस का जो सम्मान है सातवें राष्ट्रपति के नाम पे जो दिया जाता है। हम्म, बिल्कुल सही है, तभी हमने ये पढ़ा था, ठीक है, रेमन मैग्सेसे अवार्ड। अच्छा, गुरुजी किसका सरनेम है ये बताओ। गुरुजी, देखो गुरुदेव तो हमने पढ़ा था कि गुरुदेव जो है ये तो कहा जाता है रविंद्रनाथ टैगोर को, है ना, ये तो रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला था। लेकिन गुरुजी की बात करते हैं, गुरुजी की बात करते हैं, ये किसको मिला, ये किसको मिला है? एम एस गोवलकर, ठीक है, क्या हो जाएगी? एम एस गोवलकर है, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं, भारतीय इतिहास के राजा निर्माता के रूप में कौन जाने जाते हैं? इतिहास के राजा निर्माता के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो ये किसको कहा जाता है? सैयद बंधुओं को। इतिहास का निर्माता सैयद बंधु दो भाई, इनको कहा जाता है, जिनके बारे में हमने हिस्ट्री में पढ़ा, ठीक है। वैसे फादर ऑफ हिस्ट्री हेरोडोटस को कहते हैं। इनकी बुक आती है हिस्टोरिका के नाम से, हिस्ट्री जो है <clears throat> Historica में बताया गया है। तो ये फादर ऑफ हिस्ट्री अलग है हेरोडोटस, और ये है इतिहास के राजा निर्माता सैयद बंधु, सैयद ब्रदर्स। अच्छा, कायदे आजम बताओ क्या है? कायदे आजम जो है ये किन्हें कहा जाता है? कायदे आजम की बात करते हैं, बिल्कुल, ये किसे कहा जाता है? यस, वारसी क्लासेस करेक्ट है, मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता है, ठीक है। चलिए चंद्रशेखर, नेक्स्ट है चंद्रशेखर। <clears throat> इन्हें किस उपनाम से जाना गया है? इन्हें किस उपनाम से जाना गया है? इन्हें कहा जाता है युवा तुर्क, युवा तुर्क। जवाहरलाल नेहरू, इन्हें चाचा कहा गया, बच्चों से बड़ा प्यार करते थे, ठीक है, चाचा कहा गया। लेकिन एक और उपाधि है चाचा नेहरू के साथ साथ एक और शब्द हम इनके नाम के आगे लगाते हैं, एक और टाइटल, वो कौन सा है? एक और टाइटल हम लगाते हैं। अंकल नहीं बोलना है हर चीज में, ऐसा नहीं कि तुम हिंदी का ट्रांसलेशन अंग्रेजी में कर दोगे, वो चाचा ही रहेंगे फिर भी, अंकल नेहरू नहीं बोलना है। हाँ पंडित, ठीक है, दूसरा इनको जो टाइटल मिला that is पंडित, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। अच्छा, मैन ऑफ पीस किसे कहा जाता है?
Man of peace Lal Bahadur Shastri ji को कहते हैं। मैन ऑफ पीस जो है ये लाल बहादुर शास्त्री को कहा जाता है, ठीक है। लता मंगेशकर आप सभी जानते हैं, इन्हें स्वर कोकिला कहा गया है। लता मंगेशकर को क्या कहा गया है? स्वर कोकिला कहा गया है इन्हें, ठीक है, स्वर कोकिला। ओके, भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं, इन्हें बाबा साहिब कहते हैं, है ना, बाबा साहिब अंबेडकर के नाम से जानते हैं इनको, ठीक है। आगे चलते एनी बेसेंट, एनी बेसेंट का बताओ, ये देखते कौन बता पाता है। आप पीडीएफ मिल जाएगा अभिषेक, पहले पढ़ तो लो, लास्ट में बता देंगे। आप मुझे बताइए एनी बेसेंट को किस नाम से जाना जाता है, फटाफट से जिसने आंसर कर दिया मान जाएंगे, उसको चाणक्य की उपाधि देंगे हम। जल्दी बताइए। अच्छा, संविधान का जनक, अच्छा अंबेडकर की बता रहे हो ना, अभी मेरे को अटैक आ जाता। ये देखो राहुल कह रहे उड़न परी, मतलब पीयूष का पता चल गया ना तो तुम मिलोगे ना यहाँ, ठीक है। एनी बेसेंट को कहा जाता है माता बसंत। ओके चलिए आगे चलते हैं। मदर टेरेसा जो है, मदर टेरेसा जो है इन्हें किस नाम से जाना गया? निर्मल हृदय। क्या है? निर्मल हृदय, ठीक है। ध्यानचंद जो है इन्हें किस नाम से जाना गया? मेजर ध्यानचंद के नाम से। हॉकी का जादूगर इन्हें कहा जाता है, आप सभी जानते हैं ये हॉकी का जादूगर कहे जाते हैं, ठीक है। हॉकी का जादूगर जो है वो इन्हें कहा जाता है क्योंकि इन्हीं के टाइम पर हमने हॉकी के अंदर सबसे पहले गोल्ड जीता था ओलंपिक्स में, ठीक है। कब जीता? 1928 में जीता, 1932 में जीता और उसके बाद जो है चार चार साल पे होते ना 1936 में जीता। फिर तो वर्ल्ड वॉर जो सेकंड है वो स्टार्ट हो गया। तीनों बार हॉकी के अंदर हम गोल्ड लेकर आए थे ओलंपिक्स में मेजर ध्यानचंद की वजह से। उसके बाद ही इनको हॉकी का जादूगर कहा जाने लगा। इन्हीं का हैप्पी वाला बर्थडे 29 अगस्त, जिसे कि हम स्पोर्ट्स डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। कपिल देव, हरियाणा वाले बताएंगे इसका आंसर, अगर नहीं बताया तो तुम कूटे जाओगे। देखो किसने बताया है, Suchibra Maiti, hurricane of Haryana, correct. इन्हें कहा जाता है हरिकेन ऑफ हरियाणा, ठीक है। किसे कहा जाता है? कपिल देव को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते एपीजे अब्दुल कलाम की बात करेंगे। आप सभी जानते हैं एपीजे अब्दुल कलाम जो है, ठीक है, जो कि फॉर्मर फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके, इन्हें कहा जाता है मिसाइल मैन ऑफ इंडिया, ठीक है। अब यहीं पर देखो मिसाइल वुमेन भी लिख लो, आगे नहीं मिलेगा। मिसाइल वुमेन की अगर बात करते हैं तो ये टेसी थॉमस को कहते हैं, ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए रॉकेट मैन, तो रॉकेट वुमेन के सिवान को कहा जाता है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं रॉकेट वुमेन, तो ये कौन बताएगा? ये बता दो, है कोई क्लास में कोई माई का लाल, बाप का लाल, पापा की परी, मम्मी का मगरमच्छ, कोई भी हो, एनी वन ऑफ यू, ये बता दो रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया। कोई भी गूगल नहीं करेगा, ठीक है। हाँ देबाजीत करेक्ट है, सबसे पहले आंसर किया। इनका नाम है रितु करिधल। अभी चंद्रयान थ्री के अंदर भी इनका काफी बड़ा रोल प्ले रहा था, ठीक है। समुद्रगुप्त को किस उपनाम से जाना जाता है? आप सभी जानते हैं समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ठीक है। अशोक की बात करेंगे, अशोक को किस उपनाम से जाना जाता है? अशोक को क्या कहा जाता है? प्रियदर्शी, ठीक है। अशोक को क्या कहा जाता है? प्रियदर्शी कहा जाता है। ओके, चलिए हिटलर बताओ। हिटलर, फ्यूरर, ऐसे क्या कहते हैं? फ्यूरर, ठीक है। राजेंद्र सिंह जो है ये किस उपनाम से जाने जाते हैं? राजेंद्र सिंह की बात करेंगे, इन्हें किस उपनाम से जाना जाता है? राजेंद्र प्रसाद नहीं है ये, राजेंद्र सिंह है। पता चले दोबारा से मैडम प्रेसिडेंट को आप दोबारा से पूछ रहे हो ना, ये राजेंद्र सिंह है, ठीक है। जल्दी जल्दी, इन्हें किस नाम से जाना जाता है? इन्हें वाटरमैन ऑफ इंडिया कहते हैं, वाटरमैन कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं मेट्रोमैन, अगर मैं आपसे पूछूं मेट्रोमैन किसे कहा जाता है, तो ये किसे कहते हैं? ई श्रीधरन को, ई श्रीधरन को कहा जाता है। अगर पूछ लिया जाए बर्डमैन ऑफ इंडिया, तो ये सलीम अली को कहा जाता है। किसे? सलीम अली को, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है शाहजहां, ये किस उपनाम से जाने जाते हैं? ये बताओ भाई, शाहजहां जो है ये किस उपनाम से जाने जाते हैं? आंसर बताओ बताओ। संजय कुमार करेक्ट है। क्या होगा? खुर्रम, ठीक है। शाहजहां को किस नाम से जाना जाता है? तो खुर्रम के नाम से इन्हें जाना जाता है। चलिए आगे चलते औरंगजेब, आप सभी जानते हैं औरंगजेब को जिंदा पीर कहा गया है, इन्हें जिंदा पीर की उपाधि मिली थी। बिंदुसार की बात करते हैं, बिंदुसार जो है इसे आ, कई नामों से जाना गया है, बताइए।
<clears throat> बताइए। हाँ हाँ जिंदा पीर हो गया, ठीक है। आप बताओ बिंदुसार के बारे में, इसे किस किस नाम से जाना गया है? नहीं पता, लिखो। एक तो हो जाएगा अमित्र घात, ठीक है, क्या कहा गया है? एक तो कहा गया है अमित्र घात, ठीक है, और सिंह सेन किस नाम से जाना गया है? सिंह सेन, सिंह सेनु, सिंह सेनु के नाम से जाना गया है। दूसरा अजात शत्रु, अजात शत्रु, अजात शत्रु वरिसार, ठीक है, अजात शत्रु वरिसार के नाम से जाना गया है। नेक्स्ट है भाई राष्ट्र कवि, राष्ट्र कवि के नाम से किन्हें जाना जाता है? नेशनल पोएट, ये बता दो नेशनल पोएट जो है ये किन्हें कहा जाता है? नेशनल पोएट किन्हें कहा जाता है, ये कौन बताएगा? किसी को नहीं पता? अगर मैं हिंट दे दूं, ये लो, चलो लिख लो, मैथिली शरण गुप्ता, इनका नाम है मैथिली शरण गुप्ता, ठीक है, ये नेशनल पोएट के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत किसी को? चलो तो अब देखो भाई, अभी तक हमने पर्सनालिटीज के बारे में देखा है ना, टोटल 60 इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ से पूछ लिए जाते हैं आपसे। अब मैं कुछ सिटीज के नाम भी बता देती हूँ आपको कि कौन कौन सी सिटीज जो है वो पूछी जाती है। कुछ छूट गया हो तो आप भी पूछ सकते हो, अगर कोई छूट गया तो बता भी सकते हो, ठीक है। चलो तो अब बात करते हैं कुछ सिटीज के बारे में। एक ऐसा कलर जो दोनों पे विजिबल हो, ऐसा तो है येलो, ओके। देखो भाई डिब्रूगढ़, ये जगह आपको मिलती है कहाँ पे? आसाम के अंदर। इसे कहा जाता है टी सिटी ऑफ इंडिया। आप सभी जानते हैं चाय जो है वो सबसे ज्यादा आसाम के अंदर मिलती है। लेकिन अगर कंट्रीज की बात करेंगे तो चाइना हो गया, ठीक है। भागलपुर जो है, ठीक है, नेक्स्ट है भागलपुर बिहार में, इसे सिल्क सिटी कहते हैं। मुजफ्फरपुर ये भी बिहार के अंदर है, इसे द लैंड ऑफ लीची, लीची का शहर इसे कहते हैं। मुजफ्फरपुर की लीची को जीआई भी मिला हुआ है, ठीक है। सूरत जो है इसे डायमंड सिटी के नाम से जाना जाता है और अब तो वहां पर पूरा एक वर्ल्ड लेवल का सबसे बड़ा जो डायमंड एक्सचेंज सेंटर भी बन गया है। अभी रिसेंटली मोदी जी ने उसका इनॉग्रेशन भी किया है। पानीपत ये हरियाणा के अंदर है, इसे सिटी ऑफ वेवर्स कहते हैं, सिटी ऑफ वेवर्स कहा जाता है।
जमशेदपुर को स्टील सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। जमशेदपुर को। बेंगलुरु जो कर्नाटका की कैपिटल है, इसे सिलिकॉन वैली कहते हैं, ठीक है। Science city of India, garden city of India, ये बेंगलुरु जो है इसको कहा जाता है, ठीक है। <clears throat> अच्छा, उसके बाद है कोलम और कोची, ये दोनों डिस्ट्रिक्ट केरला के अंदर आपको मिलते हैं। तो यहाँ पर जो कोच कोलम है इसे कहते हैं cashew capital of the world, cashew capital of the world. Kochi को क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहा जाता है। मुंबई को सिटी ऑफ सेवन आइलैंड्स कहा जाता है, ये सात आइलैंड्स की सिटी है, ठीक है। गेटवे ऑफ इंडिया आपको यहाँ पर मिलता है, हॉलीवुड ऑफ इंडिया इसको कहा जाता है, ठीक है। नागपुर महाराष्ट्र में ऑरेंज सिटी के नाम से इसको जानते हैं, ओके। उदयपुर और जयपुर, उदयपुर को कहते हैं सिटी ऑफ लेक्स क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा लेक्स मिलती है। लेकिन कंट्रीज की बात करेंगे तो फिनलैंड को कहा जाता है हजार झीलों का शहर, फिनलैंड को, ठीक है, ओके। जयपुर की बात करेंगे तो आप सभी जानते हैं पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। अच्छा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा जयपुर को पिंक सिटी क्यों कहते हैं, ठीक है। Chennai automobile capital of India और गेटवे ऑफ साउथ इंडिया इसको कहते हैं। Coimbatore Manchester of South India, south का मैनचेस्टर कहते हैं कोयम्बटूर को। नॉर्थ का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? कानपुर को। और भारत का मैनचेस्टर कहते हैं अहमदाबाद को, ठीक है। तो लिख लीजिए, नॉर्थ का मैनचेस्टर जो है ये कानपुर को कहा जाता है, लेकिन भारत का मैनचेस्टर जो है, ठीक है, भारत का मैनचेस्टर जो है ये अहमदाबाद को कहा जाता है। तीन मैनचेस्टर हैं हमारे देश में। मैनचेस्टर बेसिकली एक सिटी है ब्रिटेन के अंदर है, वहाँ पर काफ़ी सारा क्या है रोजगार है, लोगों के लिए काफ़ी सारा एम्प्लॉयमेंट है। तो हमारे देश में भी जिस जगह पे ज़्यादा रोजगार है, एम्प्लॉयमेंट है, उस जगह को हमने नाम दे दिया मैनचेस्टर का, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं हैदराबाद, ये सिटी ऑफ पर्ल्स, मोतियों का शहर है। लखनऊ नवाबों का शहर, ठीक है। मसूरी जो है क्वीन ऑफ माउंटेन्स कहते हैं इसको। कोलकाता सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है, ठीक है, या फिर महलों का शहर भी इसे कह दिया जाता है। बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अमृतसर की बात करेंगे। नेक्स्ट है आपका अमृतसर, इसे गोल्डन सिटी के नाम से जानते हैं, ठीक है। अहमदाबाद को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया मैंने पीछे बताया, मुंबई हो गया, कोचिन हो गया, बेंगलुरु हो गया, आपका जयपुर हो गया, मुंबई गेटवे ऑफ इंडिया हो गया। हैदराबाद और सिकंदराबाद, इन दोनों को ट्विन सिटी कहा जाता है। मदुरई को सिटी ऑफ फेस्टिवल, त्योहारों का शहर कहते हैं, ठीक है। अच्छा, पुणे को डेक्कन क्वीन कहा जाता है। कोलकाता को महल का शहर कहा जाता है। Andhra Pradesh egg bowls of Asia, अंडों की टोकरी कहते हैं इसको। एमपी ये सोया रीजन है, ठीक है। कोयम्बटूर हो चुका था, लखनऊ हमने पढ़ लिया और ये भी हमने पढ़ लिया, ठीक है। चलो, तो इतने शहर हैं जहां से कई बार जो है वो क्वेश्चंस बन जाते हैं। कुछ बचा है तो आप और पूछ सकते हैं। हम्म, एक सन सिटी, एक क्या हो जाएगा आपका सन सिटी, इसी को ब्लू सिटी भी कहते हैं। ये कौन सी हो जाएगी? जोधपुर। जोधपुर कहाँ पे है? राजस्थान के अंदर है, ठीक है। अगर मैं पूछूं गोल्डन सिटी, कौन सी? गोल्डन सिटी, तो ये कौन सी है? गोल्डन सिटी जो है ये किसको कहा जाता है? जैसलमेर को, ठीक है। किसको कहा जाता है? जैसलमेर। ये जगह भी कहां पर मिलती है? राजस्थान के अंदर आपको मिलती है, ठीक है। हम्म, ओके, और कुछ कुछ छूट गया हो तो पूछ सकते हो। पांच नदियों का शहर पंजाब को कहा जाता है। हाँ, ऐसे कुछ एक आध शहर छूट गए तो आप पूछ सकते हो, नहीं तो फिर मैं पूछूंगी, फिर जवाब देना पड़ेगा। ओके, ऐसा नहीं है कि हर शहर का निकनेम हो, नहीं, ऐसा नहीं कि तुम अपने अपने शहर का पूछने लगोगे, हर शहर का निकनेम नहीं होता है, ठीक है। चलो आप मुझे बताइए, आ, हजार हाथियों का देश किसे कहते हैं? आप मुझे बताओ हजार हाथियों का देश किसे कहा जाता है? कंट्री ऑफ लेक्स तो मैंने बता दिया था आपको, ये फिनलैंड को कहते हैं, है ना। कंट्री ऑफ लेक्स जो है ये किसे कहा जाता है? फिनलैंड को कहा जाता है। आप मुझे बताओ हजार हाथियों का देश किसे कहते हैं? लाओस को कहते हैं। सफेद हाथियों का देश थाईलैंड को कहते हैं, ठीक है। हम्म, हिस्ट्री की क्लास हो चुकी है, आज पहली क्लास थी, आप आए नहीं आज क्लास में, हो चुकी है आज की पहली क्लास। जिसने नहीं देखी वो वो रिकॉर्डेड देखो, कल से लेना लाइव वाली। चलो ओके गाइज, मेरी तरफ से देखो मैंने जितना था सब करवा दिया है, कुछ एक आध बच गई हैं तो वो आ, तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लीजिएगा। मेरे हिसाब से तो ऑलमोस्ट सारी हो गई है आपकी सिटीज़ भी सारी हो गई हैं, और आपके जो आ, क्या कहते हैं जितने भी पर्सनालिटीज़ हैं वो भी सारे हो गए हैं, ठीक है। तो अब क्या है, आज का सेशन यहीं पे करते हैं दी एंड, और अब हम चलते हैं, अब हम कल मिलते हैं आपसे, ठीक है। अच्छा, लेकिन अभी मैं बता दूं कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जो एप्लीकेशन पे भी अगर जुड़ना चाहते हैं, मेरा निकनेम, बस अब और कुछ मिला नहीं सवाल तो मैडम अपना निकनेम बता दीजिए, हैं और कुछ मिला नहीं तो अपना निकनेम बता दीजिए। गोल्डन सिटी, गोल्डन सिटी, अच्छा गोल्डन सिटी अमृतसर को कहा जाता है और जैसलमेर जो मैंने लिखा ये भी है। गोल्डन सिटी दोनों ऑप्शन में आ जाए तो अमृतसर करके चले आना, ठीक है। हम्म, यहाँ पे येलो कलर की सारी बिल्डिंग्स बनी हुई है, ठीक है, अ, पत्थरों का जो यूज किया गया है इस वजह से इसको गोल्डन सिटी कह दिया जाता है। बाकी गोल्डन सिटी जो है वो आपकी कौन सी, अमृतसर, दोनों है, दोनों। ओके चलो ठीक है, तो ये सारा जो आंसर की है वो आपको मिल जाएगी। ये लास्ट में मैंने पूरा जो आंसर की है वो भी दिया हुआ है, आप लोगों को सब पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं बात करती हूँ एप्लीकेशन के बारे में। जिसको भी क्या करना है, आगे जुड़ना है, एप्लीकेशन में जुड़ना है, आपको अगर सिलेबस कवर करना है अपना कि मैम हमें सिलेबस करना है अपना, तो फिर आप क्या है एप्लीकेशन पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> वहां पर आपको टेक नॉन टेक सब कुछ मिलेगा, पूरा सिलेबस हर एक चीज का मिलेगा हर एक बैच के अंदर। तो क्या करना आपको Adda247 जो है ये टाइप करना है। फर्स्ट वाली जो वेबसाइट होगी इस पे जाके क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद में आपको जाना है सबसे ऊपर ऑल कोर्सेज लिखा हुआ है, फिर जाइएगा यहाँ पर देखो डिफेंस वाले तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे डिफेंस का सेक्शन, AE वाले यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखो अपना बैच कौन से एग्जाम में आप एनरोल करना चाहते हो, जैसे कि SSC JE 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको यहाँ पर मिलेगा। पहले ब्रांच देख लेना कौन से ब्रांच, जैसे कि सिविल से हो सिविल पे क्लिक करोगे और किसी ब्रांच से तो वहां पर क्लिक करना है। फिर बैचेस देखो कौन से, SSC JE सबसे ऊपर दिख रहा होगा आपको। अगर आप और भी मल्टीपल काफी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो फिर आप महापैक पे भी जा सकते हैं, अदरवाइज आप SSC JE पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। अगर बोल दोगे सिर्फ नॉन टेक लेना है तो फिर आप इसमें जा सकते हो, ये लक्ष्य सिर्फ नॉन टेक के लिए है, ठीक है। इसमें SSC JE 2024 के लिए ही मिलेगा आपको। अगर आप कहते हो कि मैम टेक और नॉन टेक दोनों करना है तो फिर आप यकीन 2.0 पे जा सकते हैं। इसमें पूरी टीम आपको मिलेगी जिसमें टेक और नॉन टेक दोनों मिलेगा। तो आपको पहले व्यू ऑफर्स पे जाना है फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट, ठीक है। अब डिस्काउंट कैसे मिलेगा, एक कोड मांगा जाएगा, वो फिल करना है वाई सेवन सेवन फोर, ठीक है। जैसे ही आप वाई सेवन सेवन फोर फिल करते हैं तो कर दीजिएगा अप्लाई, और अप्लाई करने के बाद आपको जो यहाँ पे दिखेगा अमाउंट, ये हो चुका है अट्ठाईस सौ रुपये। मात्र अट्ठाईस सौ रुपये में आपको यहाँ पे सारी चीजें मिल जाती हैं, ठीक है। ओके हाँ जी, तो कोड वाई सेवन सेवन फोर ये सभी के लिए रहेगा, ठीक है, ये सभी के लिए रहेगा।
वाई सिविल सभी हम हर एक एग्जाम के लिए 78% का डिस्काउंट है अगर आप इसको लेते हैं कहाँ से, एप्लीकेशन से। कौन सा रह गया? वाराणसी रह गया। हाँ, वाराणसी का निकनेम है, वाराणसी का निकनेम, वाराणसी को कहा जाता है सिटी ऑफ लाइट। हम्म, आ, ये भी वाराणसी को कहा जाता है टेम्पल सिटी। हाँ, टेम्पल सिटी भी कहा जाता है। और कुछ? चलो आज का सेशन फिर करते हैं द एंड, ठीक है। अब आपसे मुलाकात करेंगे कल। और कुछ किसी को पूछना है तो पूछ सकते हो। महापैक है आपके पास, बहुत अच्छी है। स्मार्ट सिटी किसे कहते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है। देखो स्मार्ट सिटी हमारे देश में बनाई जानी है कितनी, 100। अगर हम स्मार्ट सिटी की बात करते हैं तो कितनी बनेंगी, 100 स्मार्ट सिटी बनेंगी, ठीक है। कितनी बनेंगी, 100 स्मार्ट सिटी। फर्स्ट वाली कौन सी हो जाएगी? अगर फर्स्ट स्मार्ट सिटी की बात करते हैं तो ये है भुवनेश्वर। कौन सी? Bhubaneswar, which is capital of Odisha, ठीक है। अच्छा, हंड्रेड स्मार्ट सिटी जो बनेगी, सौवें नंबर की जो स्मार्ट सिटी बनेगी, ये कौन सी हो जाएगी? ये होगी Shillong, Shillong which is capital of Meghalaya, ठीक है। हाँ, 100 स्मार्ट सिटी बनाई जाएंगी। आप बिल्कुल देख सकते हो रिया पंचाल। देखो यूट्यूब पे जितनी भी क्लासेस हो रही हैं लाइव देखना, लाइव देखो, टाइम नहीं है बाद में देखो। ये लाइव टाइम आपको यूट्यूब पर ही मिलेंगी, कहीं नहीं जाने वाली। ये जैसे ही मैं सेशन एंड करूंगी तो उसके बाद भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। नहीं नहीं, मंदिरों का शहर वाराणसी को कहते हैं, ठीक है। ऐसा तो भुवनेश्वर को भी कह दिया जाता है, लेकिन मेन जो सबसे पहले वाराणसी को कहा जाता है। ऐसे त्योहारों का शहर मदुरई को कहा जाता है, मदुरई जो तमिलनाडु के अंदर है, ये, अ, सिटी ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से जाना जाता है। हम्म, चलिए ठीक है, okay guys, so thank you so much, have a good day, take care and bye bye. अब आपसे मुलाकात करते हैं कल सुबह करंट अफेयर वाले सेशन में, मेरे साथ जुड़ना ना भूलिएगा, ठीक है। और, अ, अभी जो SSC JE 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन्हें मैं बता दूं, पेड बैच में यकीन 2.0 में क्लासेस जो आपके स्टार्ट हो चुकी है। आज पहली क्लास थी, जिसने नहीं लिया है तो वो कल से अटेंड कर ले, क्योंकि, अ, कल वैसे क्लास हुई थी बट मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट कराया था। आज जो है वो थ्योरी स्टार्ट हो चुकी है, थ्योरी की आज पहली क्लास थी, तो कल जो है दूसरी क्लास होगी, तो सब लोगों को आना जरूर है इसके अंदर, ठीक है। चलो ओके गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा सो that कि मेरी आगे आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much, bye bye, take care.
हम क्या बोल रहे हैं? जैसे व्यक्ति ने सीखा संकलन करती है, वो जो उनमें है, जिस जिसको व्यक्ति ने आगे पीछे करके जो है वो सब लेने के बाद वो भूमि